चिराग पासवान ने बिहार में खाद की कालाबाजारी को लेकर काफी गंभीर आरोप बिहार सरकार के ऊपर लगाया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Jhakas Bharat और मेरा नाम हुआ रविकांत। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा। ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी खबरें जाते रहती है, वहां भी फॉलो करें ताकि आप तक खबरें आसानी से पहुंचते रहे। अब मैं आता हूं मुद्दे पर। बिहार में खाद का कालाबाजारी जमकर होती है, इसको लेकर अधिकारी और शासन प्रशासन तंत्र पर कई बार आरोप लगते रहते हैं। उनके मंत्रालय से लेकर, उनकी कमेटी से लेकर, उनके कर्मचारी से लेकर और उन प्रखंड पंचायतों तक भी ये बातें खुलेआम है कि खादों में किस प्रकार से कालाबाजारी की जाती है। इसको लेकर चिराग पासवान ने आवाज़ उठाया है और कहा है, वो ट्वीट के माध्यम से तमाम पत्र लिखकर ये बातें कही है कि बिहार में जो खाद की कालाबाजारी हो रही है, जो प्रधानमंत्री केंद्र के द्वारा भेजा जाता है खाद किसानों के लिए, उन खादों का वितरण सही से हो। साथ ही उनका कहना था कि हम जो जिस प्रकार से जिलों जिलों में घूम रहे थे तो उस वक्त तमाम किसानों आकर जिस प्रकार से बताए थे अपनी समस्याएं, वो बातें कर रहे थे। अब बातें उठती है सीधे तौर पर नीतीश कुमार पर जिस प्रकार से शिक्षा और स्वास्थ्य पर जिस प्रकार हमलावर थे चिराग पासवान, अब फिर से खाद को लेकर, किसानों के मुद्दों को लेकर चिराग पासवान फिर से अपनी बातों को कर रहे हैं। अब देखना यह है कि क्या बिहार सरकार इसे संज्ञान में लेगी और केंद्र सरकार के जिस प्रकार से खाद उपलब्ध कराने की बातों को लेकर चिराग पासवान मुखर हुए हैं, तो ये बातें समझ में आती है। और साथ ही मिलीभगत और नेताओं कर्मचारियों की मिलीभगत को लेकर चिराग पासवान का कहना था कि ये लोग कालाबाजारी कराते हैं और करते हैं। तो अब देखना यह है कि ये बातें कितना बिहार सरकार संज्ञान में लेगी और उसके बाद फिर जिस प्रकार से किसानों को प्रताड़ित किया जाता है, खादों के लिए लाइन में लगना पड़ता है और उसके बाद लाठी और डंडे का इस्तेमाल किया जाता है, ये तमाम बातें भी सामने कई बार आते रहती है और नेता लोग भी उठाते रहते हैं। अब इन बातों को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कितना समझ पाते हैं, क्योंकि बिहार सरकार के द्वारा भी ये खाद्य उपलब्ध कराया जाता है, मगर कालाबाजारी पर इस पर रोक लगाने के लिए क्या उपाय अभी तक सरकार के द्वारा की गई है और क्या उपाय सरकार के द्वारा की जानी चाहिए, यह महत्वपूर्ण बातें हैं और यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसलिए हम भी उम्मीद करते हैं कि इस पर कुछ न कुछ एक्शन लेना चाहिए और कुछ ठोस एक्शन होना चाहिए ताकि जो किसान लाइन में लगे हुए हैं उन्हें कालाबाजारी के कारण उन्हें अधिक से अधिक परेशानी न हो, जितना आसानी से उन तक खाद पहुंच जाए। सरकारी योजनाओं का मतलब होता है कि उन तक लाभ पहुंचना चाहिए, मगर उन तक लाभ कितना पहुंचता है यह एक प्रमुख प्रश्न है जो सरकार में बने हुए लोगों को ये बातें ध्यान आकृष्ट कराने के लिए हमें बार-बार यह कहना पड़ेगा कि आप मिलीभगत करके कालाबाजारी नहीं कराइए। जो नेता इस प्रकार की आवाज़ उठाएंगे हम उनको प्रमुखता देंगे। अभी फिलहाल चिराग पासवान ने कहे हैं, साथ ही विपक्ष के नेता भी बिहार के कहते रहें, तो हम उन पर भी खबरें चलाते रहते हैं। अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि आप देख रहे हैं Jhakas Bharat. ये थी खाद की कालाबाजारी जो हो रही है उसको लेकर आम किसानों को काफ़ी परेशानी होती है, वह भी संपर्क करते हैं और समस्याओं को बताते हैं कि किस प्रकार आज लंबी पंक्ति में लाइन में लगे हुए थे, उसके बाद भीड़ ज़्यादा बढ़ी और आउट ऑफ कंट्रोल हुआ तो कोरोना महामारी का एक अलग क्राइटेरिया है। उसके बाद पुलिस के लाठी डंडे भी बरसाए जाते हैं और साथ ही सेटिंग वेटिंग करके खाद बिक्री कालाबाजारी की जाती है। अभी के लिए हम इतना ही कहेंगे। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।